असमिता और्गेनिक फार्म में हम खड़े हैं यह पिछले साल का लगाया हुआ गन्ना है इस साल हम अलग पद्दत से डिफरेंट तर्कीव से गन्ना लगाने का प्रयास है और उत्वादन सव तन प्रती एक्टर लेने का प्रयास है उसके लिए सब में इंपोर्ड़न पहला ह होता है जरूरी होता है कि आप बियाना कैसे सेलेक्ट करते हैं यह गन्ना है यह 12-14 फिट हाइट का है इस गन्ने को तीन हिस्सों में डिवाइट करना चाहिए जिसमें एक ग्लुकोस फार्म हो गया है शुगर फॉर्मेशन कंप्लीट हो गई नीचे का पॉर्शन बीच का प इस में से करनी चाहिए और यह आक फूट रही है इस पॉट रही है और यह जो पॉट रही है कि जो तविला पोर्शन है इसमें फिल का सेलेक्शन किया था कि उप घ्र B題 में से जीट का सेलेक्शन होगा अभी आप देखेंगा के हम इसको इसको इसमें सेскिली अलग निका यह वीज अमुरुत है जीवा अमुरुत के अंदर चुना दाल करके इसमें मिक्स किया गया है आधा गंटा उसमें डुबा के रखा जाएगा और उसके बाद में इसे निकाल करके इसे सुखाये जाएगा और सुखाने के बाद में मैं आपको जो गन्नी की लागवड जिस तर और एक तोड़ो ने, और एक निकले, यह गंजी वामरुत इसमें डाला गया है, जमीन को सहां सा मौइस्चर किया गया है, मौश्चर करने के बाद में, इसको जो है, एक दो काट यहां रखी जाएगी, और एक देड़ फिट पे दूसरी काट रखी जाएगी, और इसको फिर इस मट्टी से धाग दिया जाएगा, अब यह देड़ फिट का गैप इसलिए रखा गया है, कि जब इसके इंदे से जर्मिनेशन होगा, तो इसमें से जो ब्रैंचेस कुट्की है, और यहां से दिखली नहीं तो ओटेगी, जहां इसको मट्टी का सपोर्ट पर आइगी, और यहां तो इसको मट्टी का स्पोर्ट कम है, वहां से इसकी द्रैंचेस कुटेगी, इसकी भी भी देखता नहीं, बरोड ना, इसमा 2 लगानेज? अपने उज़र क्या नश्टी किया है? चार गाट लगाने का लगाने का लगाने का लगाना थी जब दूपिट छोड़ के लगाना है कि अधर ऊंकने को दो गटी कि इधर लगाना रहते हैं, तो में धूसद कि दो पीटिस वह ल्ड़ा है Not 2 feet है अब इसके बादी नगा लगा की एधर लगा ना है okay है विए अभी दो फिट ओर चाटना फिट चाड़ा इसकी आप निचे लैची गाज़ी एक नीचे रहती यो कि भुख़र रहती है कि नोकर बार दे रहा है नुब बार निया रहा है उतला राएन दो कि ना यहाँ ए नई कि अन्य इनन्य नुब जो ओन्य हो और बार नी सादस्टा एक रहा है जो यह खेंगे लगज़ दुछार दुछा ज सब्सक्शार कर दो